तो बिमारी डॉक्तर का पीछे नहीं छूट रहा हो तो शिम महापुरान विश्नु पुरान और इसकंद पुरान में जो पुर्शुत्तम कथाव का बंदन किया गया है एक आटे का दिया उसमें चारवत्ति रखें तिली का तेल डालें थोड़ा सा उसमें सरसो का तेल डालें गर के बाहर अर्टाथ घर के अंदर के बाहर जो चोखट होती चोखट से तोड़ा सबार बिल्कुल चोखट नहीं बेठना थोड़ा सबार नौमी तिथी के दिन शाम के छे से साड़े च्छे के बीच में 21 बार जो व्यक्ति बिमार रेता है उसके सिर्ष से मीचे की और श् गॉयरा सब्सक्राइब souris ब्यक्ति इक बीमारी चूट जाती है महाराच वो रोगीला नहीं रहता शुकल पक्च की नौमी चिती पीला चंदन हिसकर और उस चंदन को कि कूमल पत्ता कूमल पत्ता मतलब एग दम कड़क हो जाता है है कि क०ूंऑ लूह सुद्ध आख कएक इस पेपल के कुमल पत्ते पर उस पत्ति पर को उस पत्ते को मद्ध्यान के समय पर जिसे जब सुभा के समय पर सारी पूजन हो जाए अर्चना हो जाए भगवान शिव के मंदिरों में जल समर्पित हो जाए उसके बाद में जब बाबा एकडम आनंद में विराजे हो तब जहां शिवलिंग रखा होता है जैसे यह शिवलिंग है और यह कटी भाग जहां शिवलिंग रखा हुआ है इस कटी भाग पर जहां शिवलिंग रखा है उसके पास में ही तीन उंगलियों से चंदन का लेपन उस कटी भाग पर करना है जो उंगलियां लगी रहेगी उसी को अशुक सुंदरी वाली जगा पर इस परश करना है और अशुक सुंदरी वाली जगा पर इस परश करकर कुछ देर तक चंदन लगे रहने देना है उसके बाद मुझ चंदन को वापिस निकाल कर लेकर आना है जो लगाया गया है उसको भी निकालकर वापिस ले कराना है फिर बाबा का इसनान नहीं कराना है एबल चंदन ले कराना है उसी पीपल के पत्ते पर रखा है इडबी में उस चंदन को आप रख लीजिए कुछ दिन जिसकी नेत्र जोती कमजोर है चैश्मा लग रहा हो श्रव चंदन का तिलग लगाना प्रारम कर दीजिए और नेपरों के नीचे थोड़ा सा वो चंदन लगाना में कर दीजिए लगबक 20 से बाविस दिन तक आप उसका प्रयोक करिये और एक प्रद्राक्ष का जल शिव को समर्पित करकर उजल का आच्छमन करना प्रारम कर लीजिए लगवक 22 दिन लगेंगे धीरे धीरे फिर जाकर डॉक्तर को ज्याच करा लेना नेत्र की जोती बढ़ना प्रारणब्व हो गई पर विश्वास के साथ बरोसे के साथ लोकि सबसे मूल अगर कुछ है तो विश्वास मूल है बिमारी डॉक्तर का पीछह नहीं छूट रहा हो त पराणगे पुरशत्म कठाव का बंदन किया गया है एक अटे का दिया उसमें चारवत्ति लिखें तिल्ली का तेल डाले थोड़ा से सरसुका तेल डाले है घर के बार अर्ठाट घर के अंदर के बाहर जो चोखट होती चोखट से थोड़ा सभा नौमी तिथी के दिन शाम क के शह से मीचें सधाने सिर्वान पखान कर जिस अधिकमास में जिस धिति को उतारा कर रहे हो पुद कर तो लेकर 21 जब को उतार कर उस धिये को घर के ही चोकट पर रग देता है उस व्यक्ति की बिमारी चूट जाती है भाराज दो sulla depths कंप खाल ना किसी से जुड़ा हुआ हो और वो नहीं हुआ है तो इस कंद पुरान कतिये को मारे घंड़ में भी भणड़ा है कि किसी भी नौमी को किसी भी नौमी को आप आउं लेके पेड़ के नीचे घी का दिया लगा कर मौली मतलब हाथ में जो नाड़ा बनते हैं जच्छा हाथ मे बनने वाला फूजन वाला धागा, लाद गीका दिया लगाकर पांच परिक्रमा आउले के विरक्षकी कर लेजिए और परिक्रमा करकर धागे को वहीं पर छोड़ कर थोड़ा सा धागा और अलब से लेकर किसी टहनी पर उसको कामना करकर बांग दीजिए महाराज़ तसमीती ठीक हो नौ मी को तो ये करो कि दस मी को बाप्री जाकर आउनले के पेड़ के नीचे घीका दिया लगाई है और जो धागे की अपने टेहनी पर जो धागा बांदा है उसको खोल कर लिया है अपने हाट पर बांद कर इसी धागे को पहँन कर अपने काम के लिए निकल जाएए आपको सफलता प्राप्दः हो जाए इसकंद कुरान में आउले के ब्रक्ष नियुका कि भरामनप होए बहु को संतान होए तो खोब घीमे गोंद तल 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 खिलाओ पर जनम अश्टमी राम नोमी पर भगवान का परशाद से यार तरो तो उसमें गोंद मट डाला क्योंकि उसमें परहमड़ा कानी से रहता है भगवान के परशाद में गोंद नहीं आना चाहिए आपका कोई काम उलज रहा है आपका कई काम ऐसा है जो बहुत दिन से उल्जा हुआ है चाहे वो गोट कचे निकाओ चाहे वो किसी से जुड़ा हुआ हो और वो नहीं हुए तो इसकंद पुरान कतिये कुमारे खंड में भढ़ना थे कि किसी भी नौमी को किसी भी नौंई को आप आउले के नीचे घी का दिया लगाकर मोली मुली मतलब हाथ में जो नाडा बांते हैं दच्छा मौली दच्छा ताइड़ा हात में बैनने वाला फूजन वाला धागा गी गीखाधी अलगाकर पांच परिक्रमा आउका कर लिए और परिक्रमा करकर धागेक ओगी पर छोड़कर छोड़क के थोड़ा सा धागा और लज़े किसी पहनी पर उसको कामना करकर बांग दीज़ी कि हारा आउनों को तो यह करो कि दसमी को भापटी जाकर hopefully पेड़के नीचे घीखा दिया लगाई gracious है इसकंद कुराण में आूले के व्रक्ष्यका बड़ा मात अध्यमा बरपश से लग की हम रवान अपिया का इंश्वार्थ बन्जरभोंनी नहीं है इसलिए आowe कि लिए निमारे उन्सास पर करता है। तो उसमें गोन मत ढलना क्योंकि उसमें प्रहमन मत अकानी से रहता है भगवान के प्रिशाद में गोंद नहीं आना चाहिए बिमारी डाप्टरलता पीछी नी छूट रहा हो तो शिव महा पुरान विश्नु कुरान और इसकंद पुरान में जो पुर्शत्तम कथाओ का बंडन किया गया है एक आटे का दिया उसमें चारवत्ती दखें तिली का तेल डालें थोड़ा सा सरसो का तेल डालें घर के बाहर अर्थाक करके अंदर के बाहर जो चोखट होती चोखट से थोड़ा सबार बेल्कुल चोखट में बेठा है थोड़ा सबार नौमी तिथी के दिन शाम के छे से साड़े च्छे के बीच में 21 बार जो व्यक्ति बिमार रहता है उसके सिर से नीचे की और शी नरसुत अगवान नीचे थी पैसाक महिना भीला चंदन घिसकर को पुस्पनों विज Where करूछ एक सुंदर को कामल पत्ता कीमल पत्त मतलब है एक दम एक तो पीपल का होता है त्दाश्टा एकल्दम करक हो जाता है और एक दम होता है कॉमल पत्त उस पीपल के कोमल पत्ते पर पीला चंदन घिसकर जो वह चंदन होता है उस चंदन को घिसकर उस चंदन को उस पत्ते पर रखले और महराज उस पत्ते को मध्यान के समय पर जैसे जब सुभा के समय पर सारी पूजन हो जाए अर्चना हो जाए भगवान शिव के मंदिरों में जल समर्पित हो जाए उसके बाद में जब बाबा एकडम आनंद में विराजे हो तब जहां शिवलिंग रखा होता है जैसे ये शिबलिंग है और ये कटी भाग जहां शिबलिंग रखा हुआ है इस कटी भाग पर जहां शिबलिंग रखा है उसके पास में ही तीन उंगलियों से चंदन का लेपन उस कटी भाग पर करना है जो उंगलियां लगी रहेगी उसी को अशुक सुंदरी वाली जगा पर इस परश करना है और अशुक सुंदरी वाली जगा पर इस परश करकर कुछ देर तक चंदन लगे रहने देना है उसके बाद मुझ चंदन को वापिस निकाल कर लेकर आना है जो लगाया गया है उसको भी निकालकर वापिस ले कराना है फिर बाबा का इसमन नहीं कराना है केवल चंदन ले कराना है उसी पीपल के पत्ते पर रखा है फीडबी में उस चंदन को आप रख लीजिए कुछ दिन जिसकी नेत्र जोती कमजोर है चैश्मा लग रहा हो चंदन का प्रणि कर दि जिए और नेप नेपरों के नीचे थोड़ा से चंदन लगाना प्रारम कर दिए लगबगग 20-22 दिन तक आप उसका प्रयोक कर है और एक रुद्राक्ष काजरी शिव को समर्पीत करकर जले का आच मन करना प्रारम कर लिए लगवक 22 दिन लगेंगे धीरे धीरे फिर जाकर डॉक्टर को ज्यांच करा लेना नेत्र की जोती बढ़ना प्रारणब हो गई है पर विश्वास के साथ है बरोसे के साथ है क्योंकि सबसे मूल अगर कुछ है तो विश्वास मूल है